हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर Mains PreP CGPSC में। तो दोस्तों, जो भारत का राष्ट्रीय आंदोलन अपना चल रहा था तो उस पर अपन देख चुके हैं 1916 तक की घटनाएँ, तो उसके आगे की घटनाएँ 1932 तक। तो आज इतना अपन देखेंगे आज के इस लेक्चर में। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो जो गांधी जी का आगमन है तो वहाँ से देखते हैं। तो जो दक्षिण अफ्रीका में जब गांधी गांधी जी थे तो उस समय उन्होंने रंग भेद कानूनों का उल्लंघन करने के लिए जो अहिंसात्मक तरीके से आंदोलन चलाया था, उसी को भारत आकर के उसी पद्धति से भारत में अहिंसक प्रवृत्तियों के माध्यम से जो भारत का राष्ट्रीय आंदोलन को गति प्रदान की महात्मा गांधी ने। तो जब वो दक्षिण अफ्रीका में थे तो उन्होंने कौन-कौन से आश्रम की स्थापना की थी, आपको प्री में पूछ सकता है। तो इसमें क्या-क्या जो आश्रम थे उसकी स्थापना किया था। नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थी, टॉलस्टॉय फार्म और फिनिक्स आश्रम की स्थापना की थी उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में। और एक इंडियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र का प्रकाशन भी उन्होंने किया था। और अहिंसा के मार्ग के द्वारा 1914 में दक्षिण अफ्रीका में जो भेदभावपूर्ण काले कानून थे, तो उसमें अधिकतर जो काले कानून थे जो रंग भेद की नीति के का समर्थन करते थे, तो उसको गांधी जी ने रद्द करने में अपनी अहम भूमिका निभाई थी। तो जो ब्रिटिश सरकार थी, जो औपनिवेशिक ब्रिटिश सरकार, तो भारत में तो वो हिंसा का जो साधन है, तो हिंसा का जवाब हिंसा से दिया जा सकता था, लेकिन गांधी जी ने एक नवीन पद्धति अहिंसा को चुना, तो इसका जवाब जो अंग्रेज हैं उनके पास नहीं होता था। तो इसलिए गांधी जी का महत्वपूर्ण रोल हम देखते हैं भारत के पूरे राष्ट्रीय आंदोलन में। तो दोस्तों देखते हैं 1915 में गांधी जी भारतीय राजनीति में पदार्पण करते हैं और जो उस समय पहले विश्व युद्ध, तो गांधी जी का आगमन होता है 1915 में 9 जनवरी 1915, तो इसलिए 9 जनवरी को हर साल प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। और 1915 में तो 1914 से जो स्टार्ट हुआ था प्रथम विश्व युद्ध, तो डब्ल्यू डब्ल्यू वन मतलब वर्ल्ड वार फर्स्ट है प्रथम विश्व युद्ध, तो इसमें उन्होंने अंग्रेजों का समर्थन किया था। तो अंग्रेजों के समर्थन के द्वारा जब प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति होगी तो भारतीयों के लिए वो कुछ अच्छा कार्य करेंगे अंग्रेज, क्योंकि अगर हम अंग्रेज़ों का सहयोग देंगे तो वो भी हमारा सहयोग देंगे। तो इस प्रकार से उनकी विचारधारा थी पहले। तो उस समय ब्रिटिश सरकार ने गांधी को कैसर हिंद की उपाधि प्रदान की थी। और 1915 में अहमदाबाद में साबरमती आश्रम की स्थापना की थी गांधी जी ने। और 1919 में जब जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो उसके बाद से जो गांधी जी की ब्रिटिश शासन के प्रति जो दृष्टिकोण था तो वो पूरी तरीके से बदल गया था। तो इसके बाद जो गांधी युग आता है असहयोग आंदोलन से, तो फिर उनकी महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है। तो इसके बाद जो अपना मेन है वो है रोलेट एक्ट 1919 का। तो 1919 में रोलेट एक्ट हुआ था जो आया था और जालियांवाला बाग हत्याकांड की घटना हुई थी 13 अप्रैल 1919 को। तो इसकी पृष्ठभूमि क्या थी? रोलेट एक्ट 1919। तो अंग्रेजों ने क्रांतिकारी एवं अराजकतावादी अधिनियम 1919 तो ये पारित किया था। तो उस समय जो न्यायाधीश थे सिडनी रोलेट, तो उन वो ये कानून लाए थे, इसलिए इसको रोलेट अधिनियम कहा गया। और ब्रिटिश सरकार किसी को भी जब चाहे बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रख सकती थी, तो ये इस रोलेट अधिनियम का प्रावधान था। तो इसलिए इसे बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील वाला कानून कहा गया। तो आपको पूछ सकता है बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील वाला कानून कौन से एक्ट को कहा जाता है? तो रोलेट एक्ट है। और रोलेट एक्ट को मतलब गांधी जो थे, जो रोलेट एक्ट आया था उसके विरोध में रोलेट सत्याग्रह सभा की स्थापना की थी और इसके अध्यक्ष वो स्वयं थे। और इसमें क्या हुआ, रोलेट सत्याग्रह में राष्ट्रव्यापी हड़ताल हुआ, उपवास के कार्यक्रम चलाए गए, प्रार्थना सभाएं एवं गिरफ्तारियों की योजना चलाई गई। तो इसके साथ ही साथ जो रोलेट एक्ट है उसी के साथ आगे बढ़ते हुए 9 अप्रैल 1919 को सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल, तो ये कांग्रेस से जुड़े हुए थे, तो इनकी गिरफ्तारी कर दी गई थी। तो इसी के विरोध में जालियांवाला बाग में एक सभा का आयोजन किया गया था बैसाखी के दिन 13 अप्रैल 1919 को। तो इसी में जनरल डायर ने उनके आदेश से गोलियां चला दी गई थी, जिसमें सैकड़ों हजारों लोगों की जान चली गई थी। और तो इसमें ही रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद से। और एक शंकरन नायर थे, उन्होंने वायसराय की कार्यकारिणी परिषद से त्यागपत्र दे दिया था। और जो हत्याकांड की जांच तो ब्रिटिशों ने करवाई थी, तो इसके लिए हंटर कमेटी का गठन किया गया था। तो कांग्रेस ने भी अपने द्वारा एक जांच समिति का गठन किया था। तो इसके अध्यक्ष कौन थे? मदन मोहन मालवीय जी थे और इसके सदस्य गांधी थे, चितरंजन दास थे, तैयब जी, जवाहरलाल नेहरू, ये सभी इसके सदस्य थे जो कि जालियांवाला बाग हत्याकांड जो हुआ था उसकी जांच में जुड़े हुए थे। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें आगे आएगा अपना खिलाफत आंदोलन। तो ये 1919 से 1922 तक चला। तो वर्ल्ड वार फर्स्ट, तो जब ये समाप्त हुआ तो उस समय जो जर्मनी जो मित्र राष्ट्रों के खिलाफ था तो उसका सहयोग दिया था तुर्की ने। तो जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ तो तुर्की के साथ सेवर्स की संधि की गई, जिसमें जो ब्रिटिश सरकार ने खलीफा, तो तुर्की में खलीफा होते थे वो पूरे विश्व में जो मुस्लिम धर्म के प्रमुख के रूप में जाने जाते थे, तो खलीफा पर अपमानजनक शर्तें थोप दी गई थी। तो इसी के विरुद्ध में भारतीय मुसलमानों ने भी ब्रिटिश सरकार का विरोध प्रारंभ किया। और इसके पहले अपन देखे थे 1916 में लखनऊ अधिवेशन हुआ था, तो इसमें लीग कांग्रेस समझौता हुआ था। जो कांग्रेस है उसने मुस्लिम लीग की जो पृथक निर्वाचन की मांग को स्वीकार कर लिया था। और इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? अंबिका चरण मजूमदार, लखनऊ अधिवेशन के। तो इसी के बाद क्या हुआ, जो खिलाफत आंदोलन है ये असहयोग आंदोलन से जुड़ गया और हिंदू मुस्लिम पहली बार बड़ी संख्या में राष्ट्रीय आंदोलन में जुड़ गए। तो 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी का गठन किया गया, जिसके अध्यक्ष गांधी थे। तो इसका उद्देश्य क्या था? खलीफा के सम्मान, शक्ति और सर्वोच्चता की पुनः स्थापना किया जाए। तो 1920 में असहयोग आंदोलन स्टार्ट हुआ। तो गांधी ने पहली बार बड़ी संख्या में मुस्लिमों को राष्ट्रीय आंदोलन से जोड़ने में सफलता प्राप्त की, किंतु जो असहयोग आंदोलन है तो ये आगे बढ़ गया और खिलाफत आंदोलन कहीं पीछे रह गया। तो इससे क्या हुआ, जो मुसलमानों को जो वो चाहते थे वो नहीं हो पाया। तो इससे क्या हुआ, सांप्रदायिकता बढ़ी। ओके, और असहयोग आंदोलन अधिक प्रभावी हो गया था। और साथ ही साथ क्या हुआ, जो मुस्तफ़ा कमाल पाशा थे उन्होंने तुर्की में खलीफा का पद को ही समाप्त कर दिया। तो इससे खिलाफत आंदोलन अप्रासंगिक रह गया। तो ये अपना खलीफ खिलाफत आंदोलन था। नेक्स्ट है इसमें असहयोग आंदोलन 1920 का। तो इसकी औपचारिक शुरुआत 1 अगस्त 1920 को हुई थी। तो इसमें सितंबर 1920 में कलकत्ता अधिवेशन हुआ था। तो इसमें कार्यक्रमों पर विचार करने के लिए अधिवेशन बुलाया था। तो इसमें गांधी ने असहयोग का प्रस्ताव पेश किया था। फिर इसके बाद दिसंबर 1920, दिसंबर 1920 में नागपुर अधिवेशन तो ये हुआ था। तो इसके अध्यक्ष थे राघवाचार्य और इसे कांग्रेस के इतिहास में मील का पत्थर कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो कांग्रेस है तो उसमें जनता से जुड़ गई और जो कांग्रेस का जो शुल्क रहता था पाँच रुपये से पच्चीस पैसा कर दिया गया था। और साथ ही साथ भाषाई आधार पर आ, मतलब कि जो कांग्रेस है तो इसको आ, हर जगह जो तालुका है गांव-गांव में कांग्रेस की स्थापना करने पर बल दिया गया, इसलिए इसे जन कांग्रेस में तब्दील कर दिया गया। तो इसलिए इसे मील का पत्थर कहा जाता है। और गांधी ने ये जो नागपुर अधिवेशन हुआ था उसमें स्वराज को नया लक्ष्य घोषित किया था। पहले डोमिनियन स्टेटस की मांग किया जाता था ब्रिटिश राष्ट्रमंडल के अधीन स्वतंत्रता, तो उसके स्थान पर स्वराज को नया लक्ष्य घोषित किया था नागपुर अधिवेशन में। तो इसमें कार्यक्रम क्या होते थे असहयोग आंदोलन के दौरान? उपाधि लौटाना, शिक्षण संस्थाओं का बहिष्कार करना, न्यायालय और विधान परिषद, तो इन सभी का बहिष्कार, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना, कर रोको आंदोलन चलाया जाता था। और इसी के साथ साथ स्वदेशी पर बल दिया गया, चरखा एवं कताई बुनाई पर बल दिया गया, राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना की गई, जो अपन देखते हैं छत्तीसगढ़ में भी असहयोग आंदोलन के दौरान राष्ट्रीय विद्यालयों की स्थापना की गई। और पंचायतों के माध्यम से न्याय, क्योंकि न्यायालयों का बहिष्कार किया गया था ब्रिटिश न्यायालयों का, और छुआछूत के विरुद्ध काम कदम उठाए गए और हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया गया। तो ये सभी असहयोग आंदोलन के कार्यक्रम थे।
और इसमें जो प्रमुख घटनाएँ हुई जो आपको प्री में पूछ सकता है तो असहयोग आंदोलन के दौरान ही जमुना लाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि लौटा दी थी। कलकत्ता में नेशनल कॉलेज की स्थापना की गई, जिसके प्रधानाचार्य सुभाष चंद्र बोस जी थे। और एक दुखद घटना हुआ था असहयोग आंदोलन के समय, जब इसके स्टार्टिंग में ही एक दिसंबर 1920 को तिलक की मृत्यु हो गई थी तो उसी के कारण आगे तिलक स्वराज फंड तो इसका पूरे देश में तिलक स्वराज फंड बनाया गया था तो इसमें एक करोड़ से ज़्यादा धनराशि जमा की गई थी। और साथ ही साथ असहयोग आंदोलन के दौरान मिदनापुर तो इसका जो कोंडाई क्षेत्र है उसमें वीरेंद्र नाथ ससमाल ने किसान संगठन का निर्माण किया था और यूनियन बोर्ड आंदोलन चलाया था। और गुंडूर गुंटूर में आंध्र प्रदेश में चिराला पिराला और पेडानंडी करके जगह है, वहाँ यूनियन बोर्ड के विरुद्ध कर ना अदा करने का आंदोलन चलाया गया था। और असहयोग आंदोलन के दौरान ही नवंबर 1921 में प्रिंस ऑफ वेल्स का भारत में आगमन हुआ था। तो जब ये आए थे तो इन्हें हर जगह विद्रोह का मतलब कि विरोध का सामना करना पड़ा था। तो इसी कारण जो महात्मा गांधी उन्होंने कहा था कि स्वराज के मतलब कि स्वराज की गन से मेरे नथुने फटने लगे हैं। तो ये प्रिंस ऑफ वेल्स का आगमन हुआ था असहयोग आंदोलन के दौरान। और इसी के बाद आगे देखते हैं जो 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड जो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थान है, तो वहाँ पुलिस के द्वारा जो लाठीचार्ज किया गया था आंदोलनकारियों के ऊपर, तो उन्होंने जो पुलिस थाना है तो उसमें आग लगा दी थी, जिसमें 22 पुलिसकर्मी की मौत हो गई थी। तो इसी के बाद गांधी जी ने जो असहयोग आंदोलन है तो उसको वापस ले लिया था। तो क्योंकि उन्होंने समझा कि अभी भारत आ, मतलब कि इसके लिए तैयार नहीं है, तो इसलिए उन्होंने वापस ले लिया था आंदोलन। फिर उसके बाद जो 12 फरवरी 1922 को बारदौली में बैठक किया बैठक हुआ था कांग्रेस का, उसमें आंदोलन को स्थगित करने का निर्णय लिया गया। फिर इसके बाद आता है स्वराज पार्टी का गठन होता है 1923 में। तो जो कांग्रेस है उसमें यथास्थितिवादी और परिवर्तनवादी दिखाई देते हैं। तो चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, विट्ठल भाई पटेल तो ये परिवर्तनवादी कहलाए क्योंकि ये विधायिका चुनाव में भागीदारी करना चाहते थे और संसद में ब्रिटिश का विरोध करना चाहते थे। जबकि जो यथास्थितिवादी है, जो गांधीवादी पद्धति चली आ रही है, उसी के अनुसार आगे जो नेतृत्व करना चाहते थे। तो इसी में 1922 में गया अधिवेशन हुआ, जिसके अध्यक्ष चितरंजन दास थे। इन्होंने बात रखी कि विधायिका चुनाव में भागीदारी करना चाहिए कांग्रेस को, तो उनकी बात अस्वीकार कर दी गई, तो इसलिए इन्होंने त्यागपत्र दे दिया और 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किया, जिसके अध्यक्ष चितरंजन दास थे और महासचिव मोतीलाल नेहरू जी थे। तो इन्होंने डोमिनियन स्टेटस की मांग रखी, प्रांतीय स्वायत्तता की मांग रखी, गोलमेज सम्मेलन कराने की मांग रखी थी। और फिर आगे 1925 में चितरंजन दास की मृत्यु हो जाने से पार्टी का प्रभाव समाप्त हो गया था। लेकिन इसकी कुछ उपलब्धियां भी थी कि जो पब्लिक सेफ्टी बिल है 1928, उसमें सरकार को इन्होंने पराजित किया था। तो ये स्वराज पार्टी था 1923।
इसके बाद गांधी दास पैक्ट, तो ये नवंबर 24 में हुआ था गांधी और चितरंजन दास के मध्य। तो गांधी ने कहा था चितरंजन दास को कि जो स्वराज पार्टी है वो कांग्रेस का नाम एवं अधिकारों का प्रयोग कर सकता है। तो ये गांधी दास पैक्ट था नवंबर 1924 में। और जो 1924 में कांग्रेस का बेलगांव अधिवेशन हुआ था, तो आपको प्री में क्वेश्चन पूछ सकता है कि महात्मा गांधी ने कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था जिसमें अध्यक्षता किया था। तो इसका आंसर क्या है? कांग्रेस का बेलगांव अधिवेशन अध्यक्षता महात्मा गांधी द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं इसी में फिर इसी दौरान क्या क्या चीज़ें हुई। तो हिंदू महासभा का गठन किया गया था 1915 में हरिद्वार में मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा। और राष्ट्रीय उदारवादी लीग की गठन किया गया था 1918 में तेज बहादुर सप्रू, विपिन चंद्र पाल और श्रीनिवास शास्त्री के द्वारा। और एक महत्वपूर्ण आंदोलन चला था अकाली आंदोलन, तो ये पंजाब में 1922 में 1927 तक ये आपको पूछ सकता है मैच द कॉलम वगैरह में। तो इसका उद्देश्य क्या था? तो उस समय जो सिख गुरुद्वारे होते थे वो अंग्रेज समर्थक एवं जो भ्रष्ट जो वंशानुगत रूप से चले आ रहे महंत थे, तो उसके चंगुल से फंसा हुआ था, तो उसको मुक्त कराना इसका लक्ष्य था अकाली आंदोलन का। तो इसी में जुलाई 1925 में एक विधेयक पारित किया गया अंग्रेजों के द्वारा और शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधन समिति की स्थापना की गई थी और गुरुद्वारा के प्रबंधन एवं पदाधिकारियों कार्यकर्ताओं के चुनाव का अधिकार सिख समुदाय के व्यक्तियों को सौंप दिया गया। तो अंग्रेज क्यों ये विधेयक लेकर के आए थे? क्योंकि जो सेना है और जो किसान है तो वो फिर विद्रोह कर सकते थे, तो उसको ध्यान में रख करके अंग्रेजों ने विधेयक लाया और इस प्रकार ये आंदोलन सफल रहा था, अकाली आंदोलन 1922 से 27। इसके बाद जो नागपुर झंडा सत्याग्रह है 1923, जो अपन छत्तीसगढ़ में पढ़ते हैं, तो ये क्यों हुआ था? जो 1923 में सरकार, जो ब्रिटिश सरकार है, उसने नागपुर में कांग्रेस के द्वारा अपने ध्वज के प्रयोग पर प्रतिबंध लगाए जाने के कारण जाने के एक स्थायी आदेश जारी किया गया था, तो उसके विरोध में नागपुर झंडा सत्याग्रह, तो ये 1923 हुआ था। तो अपन देखते हैं छत्तीसगढ़ में भी जो बस्तर के रास्ते से होकर नागपुर गए थे इस दौरान। इसके बाद आता है वायकोम सत्याग्रह 1925, तो यह मंदिर प्रवेश संबंधी पहला आंदोलन कहलाता है। तो आपको पूछ सकते हैं प्री में भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में मंदिर प्रवेश संबंधी पहला आंदोलन कौन सा था? तो इसका आंसर क्या है? वायकोम सत्याग्रह 1925। तो ये केरल में हुआ था। तो इसका नेतृत्व टी के माधवन कलप्पन और के पी केशव मेनन के द्वारा किया गया था। इसका उद्देश्य क्या था? जो श्रमिक निम्न जातियां थी, जिन्हें वहाँ स्थानीय भाषा में एजवा कहा जाता था, एवं जो अछूत हैं, तो उसको गांधीवादी तरीके से त्रावणकोर का एक मंदिर था, तो वहाँ एक रास्ता था, उसके प्रयोग मतलब कि उसका प्रयोग ये कर सकें चलने के लिए, तो उसके लिए ये आंदोलन हुआ था। और गांधी जी ने मार्च मार्च 1925 में वायकोम का दौरा किया था इसी दौरान। तो ये है वायकोम सत्याग्रह 1925।
Mains में पूछ सकते हैं आपको दो मार्क्स में, चार मार्क्स में। इसके बाद आता है साइमन कमीशन 1927। तो इसको श्वेत कमीशन की संज्ञा दी गई थी कांग्रेस के द्वारा, क्योंकि इसमें जो सात सदस्य थे उसमें एक भी भारतीय नहीं था और जो कांग्रेस मांग रखी थी कि भारतीयों की समस्याओं को भारतीय ही सुलझा सकते हैं, तो इसलिए साइमन कमीशन का विरोध किया गया था। तो भारतीय विधिक आयोग के रूप में साइमन कमीशन, तो ये भारत आया था। इसके सात सदस्य ब्रिटिश थे। तो जो 1919, 1919 का भारत सरकार अधिनियम था, तो उसकी जो कमियां हैं एवं भारत को जो संवैधानिक व्यवस्था है उसमें जो प्रतिनिधित्व दिया जाने का नहीं, दिया जाना चाहिए कि नहीं, तो उसके लिए साइमन कमीशन भारत आया था। तो इसके बम्बई पहुंचते ही अभूतपूर्ण हड़ताल हुआ था, साइमन गो बैक के नारे लगाए गए थे। लाहौर में लाठीचार्ज हुआ था नवंबर 1928 में, जिसमें लाला लाजपत राय का देहांत हो गया था। और दिसंबर 1927, तो इसमें कांग्रेस का मद्रास अधिवेशन हुआ था, जिसके अध्यक्ष अंसारी थे। तो उन्होंने ही मतलब ये फरवरी 1928 में आया था, तो ये दिसंबर 1927 में हुआ था ये कांग्रेस का अधिवेशन, इसमें ही विरोध का निर्णय ले लिया गया था। और जो 1930 में साइमन कमीशन ने अपनी रिपोर्ट सौंपी, उसमें प्रमुख सुझाव क्या दिए कि प्रांतों में उत्तरदायी सरकार का गठन किया जाना चाहिए, तो जो द्वैत शासन की समाप्ति किया जाना चाहिए। प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था होती थी तो उसको समाप्त किया जाना चाहिए, केंद्रीय विधानमंडल का पुनर्गठन किया जाना चाहिए और केंद्र में उत्तरदायी सरकार का गठन नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि अभी भारत, भारत इसके लिए तैयार नहीं है। और इसी के लिए कहा कि जो शिव स्वामी अय्यर थे, तो उन्होंने जो साइमन कमीशन की रिपोर्ट है उसको रद्दी की टोकरी में फेंकने लायक, तो ये उसकी संज्ञा दी थी। इसके बाद आता है नेहरू रिपोर्ट 1928 का। तो जो भारत सचिव थे उस समय लॉर्ड बर्केनहेड, तो उन्होंने भारतीयों को संविधान बनाने की चुनौती प्रस्तुत की थी, जिसमें भारत के जो सभी दल हैं उसका समर्थन प्राप्त होना चाहिए, ये उसका बात था बर्केनहेड का। तो इसमें फरवरी 1928 में एक सर्वदलीय सम्मेलन बुलाया गया था दिल्ली में, जिसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे। फिर इसका दूसरा सम्मेलन हुआ बम्बई में मई 1928, तो इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर अंसारी। तो इसमें पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में समिति का गठन का निर्णय लिया गया था, जिनका कार्य क्या होगा, भारतीय संविधान के सिद्धांतों का निर्धारण करना। तो अगस्त 1928 में समिति ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, तो उनकी प्रमुख बातें क्या थी, जो नेहरू रिपोर्ट है उसकी प्रमुख बातें, तो भारत को डोमिनियन स्टेटस दिया जाए, अर्थात क्या है, ब्रिटिश राष्ट्रमंडल के अधीन स्वतंत्रता प्रदान की जाए। मूल अधिकारों का प्रतिपादन किया गया था इसमें, भाषाई आधारों पर प्रांतों का गठन, तो ये इसका प्रमुख बात था इसमें। और सांप्रदायिक आधार पर जो पृथक निर्वाचक मंडल की मांग थी, जो अपन देखे थे मुस्लिम लीग ने 1909 का जो एक्ट है मार्ले मिंटो सुधार से जो स्टार्ट हुआ था, तो उसको समाप्त किया जाए, तो ये इसका एक प्रमुख बात था इसमें। और डोमिनियन स्टेटस, तो जो मोतीलाल नेहरू ने मांग रखी थी उसका सुभाष चंद्र बोस एवं जवाहरलाल नेहरू, तो इनके द्वारा विरोध किया गया था। और मोहम्मद अली जिन्ना द्वारा भी विरोध किया गया था, क्योंकि इन्होंने सांप्रदायिक आधार पर पृथक निर्वाचक मंडल की मांग को खारिज करने की बात कही थी।
तो इसी के बाद आगे मोहम्मद अली जिन्ना ने मार्च 29 में जिन्ना ने चौदह सूत्री मांगे प्रस्तुत की थी। तो आपको पूछ सकते हैं मैच कॉलम वगैरह में जिन्ना की चौदह सूत्री मांगे तो ये मार्च 29 का है, ओके। नेक्स्ट है इसमें कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन 1929 तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी, पूर्ण स्वराज को अपना लक्ष्य घोषित किया था और इसमें 31 दिसंबर 1929 में रात को 12 बजे रावी नदी के तट पर तिरंगा झंडा फहराया गया था और जो 26 जनवरी 1930 है तो उस दिन पहला स्वतंत्र स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निश्चय किया गया था और हर साल फिर स्वाधीनता दिवस के रूप में 26 जनवरी को मनाया जाता था, इसलिए भारत का संविधान भी 26 जनवरी को ही लागू किया गया। आगे देखते हैं गांधी का ग्यारह सूत्री मांग पत्र। तो इन्होंने 31 जनवरी 1930 को ग्यारह सूत्री मांग पत्र प्रस्तुत किया। तो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन तो वो आने वाला था, उसके पहले गांधी ने ये मांग रखा था। तो अंग्रेजों ने इन मांगों को स्वीकार नहीं किया, इसलिए ही आगे सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी जी ने शुरू किया था। तो अपना पत्र, जो समाचार पत्र था गांधी का, यंग इंडिया तो उसके माध्यम से इन्होंने वायसराय इरविन और ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनल्ड के समक्ष ग्यारह सूत्री मांगे रखी थी, जिसका सबसे प्रमुख मांग या केंद्रीय मुद्दा क्या था, नमक कर समाप्त किया जाए। और इसी के साथ भू राजस्व की जो रकम है उसको आधा किया जाना चाहिए, मद्य निषेध लागू किया जाए, गुप्तचर विभाग, ब्रिटिश गुप्तचर विभाग को समाप्त किया जाना चाहिए, सैनिक व्यय में 50 परसेंट की कमी किया जाना चाहिए, सभी राजनीतिक कैदियों को रिहाई कर देना चाहिए और भारतीयों को आत्मरक्षा के लिए हथियार रखने का अधिकार प्रदान करना चाहिए। ओके, तो ये गांधी की मांग थी और भी कुछ मांगे थी। तो इसमें आगे देखते हैं, जो 12 मार्च 1930 तक अगर मांगे स्वीकार न की गई तो नमक कानून का उल्लंघन करने का निर्णय लिया गया और 14 फरवरी 1930 को साबरमती में जो कांग्रेस की बैठक हुई थी उसमें सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट करने का निर्णय लिया गया था। तो इसके बाद देखते हैं अपन सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 का। तो ये स्टार्ट कहाँ से होते हैं, जो दांडी मार्च 12 मार्च से स्टार्ट हुआ था, 6 अप्रैल को ये दांडी पहुँचे थे 1930 में। तो गांधी जी अपने चुने हुए 78 अनुयायियों को साथ लेकर के साबरमती आश्रम से दांडी तक मार्च किया था, तो इसे दांडी मार्च कहते हैं। 8 अप्रैल 1930 को, मतलब सॉरी 6 अप्रैल 1930 को दांडी में नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन किया था। जैसे कि अपना छत्तीसगढ़ में भी देखते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन, पंडित रविशंकर शुक्ल ने रायपुर में नमक कानून का उल्लंघन किया था। और इसमें कार्यक्रम जैसे देखते हैं, नमक कानून का उल्लंघन करना, कर अदा न करना, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना, महिलाओं के द्वारा शराब, विदेशी कपड़ों एवं अफीम दुकानों पर धरना देना, सरकारी उपाधियों, सेवाओं, शिक्षा केंद्रों एवं न्यायालयों का बहिष्कार करना, तो ये इसके कार्यक्रम थे। और इस दौरान जो प्रमुख कार्यक्रम हुए, जो घटनाएं हुई, जो कि आपको प्री में पूछ सकते हैं, वो देखते हैं। तो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है, उस दौरान तमिलनाडु में राजगोपालाचारी ने तंजौर के समुद्री तट पर त्रिचिनापल्ली से वेदारण्यम तक की यात्रा की थी। और जो मालाबार तट है उसमें के कलप्पन ने कालीकट से पोयान्नूर तक की यात्रा की थी। और जो मध्य प्रांत है, जहाँ समुद्र नहीं है, जहाँ नमक कानून का उल्लंघन नहीं किया जा सकता, तो वहाँ वन कानूनों का उल्लंघन करने का निर्णय लिया गया था कांग्रेस के द्वारा। और जो बॉम्बे है तो वहाँ जो धरासना तट है तो वहाँ सरोजनी नायडू नेतृत्व कर रही थी आंदोलन का, तो वहाँ पुलिस ने लाठीचार्ज किया था। तो इसका वर्णन अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर ने किया है अपना समाचार पत्र न्यू फ्रीमैन में। और सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान ही लड़कियों ने मंजरी सेना एवं बच्चों ने वानर सेना का गठन किया था। तो छत्तीसगढ़ में भी वानर सेना का गठन किया गया था। बिहार में कर न अदायगी का आंदोलन एवं भागलपुर, मुंगेर, सारण में चौकीदारी कर न अदा करने का आंदोलन चलाया गया था। और जो पूर्वोत्तर भारत में देखें तो मणिपुर में जैदोनांग आंदोलन जो चला था, जो अपन देखे थे किसान एवं आदिवासी आंदोलन के अंतर्गत, तो इससे जुड़ी हुई गैडिनलियू थी, जिसे जवाहरलाल नेहरू ने रानी की उपाधि दी थी। और साथ ही साथ जो अपन देखते हैं खान अब्दुल गफ्फार खान, तो वो भी सविनय अवज्ञा आंदोलन में इसकी प्रमुख भूमिका थी। ये सीमांत गांधी के नाम से फेमस थे। खुदाई खिदमतगार नामक संगठन की स्थापना की थी और इनके जो स्वयंसेवक थे वो लाल कुर्ता पहनते थे, इसलिए इसको लाल कुर्ती दल भी कहा जाता था। तो इनकी भी प्रमुख भूमिका थी सविनय अवज्ञा आंदोलन में। और बंगाल में सूर्य सेन ने चटगांव शस्त्रागार पर नियंत्रण स्थापित किया था, जो अपन देखे थे क्रांतिकारी आंदोलन के दौरान। और राष्ट्रीय संदेश पहुंचाने के लिए लालटेन काम में लाई जाती थी, तो आपको याद रखना है लालटेन का प्रयोग सविनय अवज्ञा आंदोलन में किया जाता था। फिर इसके बाद जो गांधी इरविन समझौता हुआ, तो इसके द्वारा ही सविनय अवज्ञा आंदोलन की समाप्ति हुई थी 5 मार्च 1931 को। इसी को ही दिल्ली समझौता भी कहा जाता है। और आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं मैच द कॉलम के अंतर्गत कि पहला गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? नवंबर जनवरी 1931 में। और इसके बाद गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931। भगत सिंह सुखदेव राजगुरु को जो फांसी दी गई थी 23 मार्च 1931। इसके बाद है कराची अधिवेशन, तो ये कब हुआ था? 30 मार्च 1931। तो जो कराची अधिवेशन है 30 मार्च 1931, तो इसके अध्यक्ष थे वल्लभ भाई पटेल जी। और गांधी को काले झंडे दिखाए गए थे क्योंकि ये जो फांसी हुआ था उसको ये रोकने में असमर्थ थे, तो इसलिए इसको काले झंडे दिखाए गए थे। नेक्स्ट है इसमें दूसरा गोलमेज सम्मेलन, तो आपको क्वेश्चन पूछ सकता है कौन से गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भागीदारी किया था, महात्मा गांधी ने पार्टिसिपेट किया था, तो इसका आंसर क्या है? सेकंड गोलमेज सम्मेलन 7 सितंबर से 1 दिसंबर 1931 तक, तो ये लंदन में हुआ था, जिसमें गांधी जी एस एस राजपूताना जहाज से इंग्लैंड पहुंचे थे। इस समय वायसराय वेलिंगटन थे। तो इस सम्मेलन में गांधी ने जो अनुसूचित जातियों को हिंदू समाज का अभिन्न अंग बता करके जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं तो उसकी दलितों के पृथक निर्वाचक मंडल की मांग का विरोध किया था सेकंड गोलमेज सम्मेलन में। और तीसरा गोलमेज सम्मेलन 1932 में संपन्न हुआ था।
और इसके बाद सांप्रदायिक पंचाट जो communal award Ramsay MacDonald British प्रधानमंत्री, तो इसने इसकी घोषणा की थी 16 अगस्त 1932। तो आपको मैच द कॉलम वगैरह में क्वेश्चन पूछते रहता है, तो आपको ध्यान रखना है डेट और जो घटनाएँ घटी है। तो इसमें उन्होंने क्या घोषणा किया था कि जो मुसलमान हैं, यूरोपीय हैं, सिख मतदाता, तो इनको पृथक पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल में मतदान का मतदान करके उम्मीदवार चुनने का अधिकार दिया गया था। साथ ही साथ दलितों के लिए भी पृथक निर्वाचक मंडल का प्रावधान स्वीकार कर लिया गया था। तो इसी में आगे चल के पुनः समझौता फिर आगे आता है 26 सितंबर 1932 को। तो महात्मा गांधी ने फिर से सामान्य निर्वाचक मंडल को पुनः स्थापित किया जाना और पृथक निर्वाचक मंडल की समीक्षा किया जाने का बात किया था। तो इसमें पुनः समझौता, जिसको गांधी अंबेडकर समझौता भी कहते हैं, तो इस समय गांधी जी यरवदा जेल में बंदी थे। तो उन्होंने कहा था कि अगर ये समझौता नहीं किया तो 20 सितंबर से वो आमरण अनशन की शुरुआत स्टार्ट करेंगे। तो गांधी अंबेडकर में फिर सहमति के जो बिंदु बने थे वो अपन देख लेते पुनः समझौता में। तो जो केंद्रीय विधानमंडल है तो उसमें 18% सीटें दलित वर्गों के लिए आरक्षित किया जाएगा और विभिन्न प्रांतीय विधानमंडलों में दलित वर्गों के लिए 148 सीटें आरक्षित की जाएंगी। तो ये पुनः समझौता था 26 सितंबर 1932 का। तो इसी में ही आगे जो पुनः समझौता के बाद गांधी ने 1934 से अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन में रुचि लेने लगे। और जो हम देखते हैं 1933 में गांधी जी का सेकंड बार छत्तीसगढ़ प्रवास आता है और इन्होंने 1934 में ही आगे फिर हरिजन सेवक संघ की स्थापना किया था। तो ये था अपना 1932 तक का घटनाक्रम। इसके आगे का नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो दोस्तों आज का जो लेक्चर है तो इसमें जो अपन देखना चाहते थे ये हो गया। ओके दोस्तों, आज का लेक्चर कंप्लीट होता है। Okay, thank you friends.